हर दिन अच्छा है, हर ट्रेड अच्छा है, अगर आपने अपना प्रोसेस अच्छे से फॉलो किया, चाहे वो लॉस हो चाहे प्रॉफिट, अगर आप काम अच्छे से कर रहे हो तो आप over a time definitely success achieve कर सकते हो, काफी हद तक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो।
हम्म।
तो रिस्क मैनेज करना सीख जाओ और लॉसेस को कट करना सीख जाओ तो आपका over a time success possible. ठीक है, रिस्क मैनेजमेंट डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपका स्टडी और स्ट्रेटेजी भी इक्वली इंपॉर्टेंट है।
हाँ। हम्म।
दूसरा है, जहां तक लॉन्ग टर्म की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट हो, चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो, Intraday हो, डेरिवेटिव हो, सब में अच्छा काम हो सकता है आप अच्छे अगर उसको अच्छे तरीके से करें।
हम्म। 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 नमस्ते, मैं सृष्टि गीते, आप सभी का स्वागत है Digital Prabhat में। दोस्तों, आपने अपने रिश्तेदारों से, दोस्तों से या सोशल मीडिया पर share market इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग के बारे में ज़रूर सुना ही होगा। हो सकता है आप खुद भी share market में इन्वेस्टमेंट या फिर ट्रेडिंग कर रहे हो। अगर आप share market में दिलचस्पी रखते हो तो आज का ये एपिसोड खास आपके लिए है। आज हमारे स्टूडियो में एक ऐसे शख्स आए हैं जो पिछले 18 साल से भी अधिक समय से share market से जुड़े हुए हैं। आज हमारे साथ है share market विशेषज्ञ प्रशांत शहा सर। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you
sir, आपने चार किताबें लिखी है stock market ट्रेडिंग के ऊपर, आपके पास इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन कोर्स भी है, आपने रिसर्च पेपर लिखा है ट्रेडिंग टेक्निक्स के ऊपर, इवन आप Define Edge brokerage security house के डायरेक्टर भी है। काफ़ी सारी अचीवमेंट्स है सर आपके पास। तो आपके इस अनुभव से ऐसा क्या है जो एक निवेशक को, ट्रेडर को या जो कोई भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट कर रहा है उनको ध्यान में रखनी चाहिए?
जी, तो आ, आ, पहली बात क्या है कि मार्केट में बहुत सारे लोग ट्रेड इन्वेस्ट करते हैं, काम बहुत सारे लोग करते हैं। अ, जो सक्सेसफुल लोग होते हैं या जो कंसिस्टेंटली अच्छा काम करते हैं वो रेशियो कंपैरेटिवली कम होता है। तो मैं आपको एक रेफरेंस दूं तो रिसेंटली एक सेबी की रिपोर्ट थी जिसमें काफ़ी ट्रेडर्स जो एक्टिवली ट्रेड करते हैं डेरिवेटिव सेगमेंट में, उसके ऊपर कुछ स्टडीज़ था, उसका भी हम रेफरेंस ले या इन जनरल भी रफली आप समझ लीजिए कुछ टेन परसेंट लोग होते हैं जो प्रॉफिटेबल होते हैं। या ये किसी भी कोई वेंचर होता है या कोई भी एक प्रोफेशन होता है, अगर आप देखोगे तो मोर और लेस इसी टाइप का एक सक्सेस रेट होता है। मतलब इतने लोग एक्चुअली मीनिंगफुल सक्सेस अचीव कर पाते हैं, बाकी लोग प्रोफेशन में कोशिश करते हैं ओवर अ टाइम वो वहां पहुंचते हैं, लेकिन ये हिट रेट जो होता है ना वो कम होता है। लेकिन उसका एक दूसरा साइड भी है। अगर मान लो आपको मैं उसी रिपोर्ट का अगर रेफरेंस लूँ तो मान लीजिए एक कुछ साढ़े चार लाख से ज़्यादा लोग हैं जो जिन्होंने प्रॉफिट किया लास्ट दो तीन साल के एक डेटा स्टडी के हिसाब से, मतलब वो लोग सक्सेसफुल रहे। तो अगर इतने लोग अगर कोई चीज़ कर सकते हैं तो कोई भी कर सकता है, ठीक है। तो हमें पहले तो ये समझना है कि जो नाइन्टी परसेंट लोग ऐसी क्या गलतियां करते हैं जहाँ से वो सक्सेस नहीं आती है।
हम्म।
तो वो हम ना करें। तो ऐसे अगर कुछ पॉइंट्स मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से शेयर करूँ, वैसे तो काफ़ी बातें हैं, लेकिन तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है।
Okay.
जैसे पहला चीज़ क्या होता है, ज़्यादातर लोग है ना दूसरों का सुनते हैं और इधर उधर का सुन के कुछ काम करते हैं, वो रैंडमली कुछ करते हैं।
हम्म।
मतलब कोई एक स्ट्रक्चर डिसीजन मेकिंग नहीं होता, कभी किसी का सुन लिया, कभी किसी फ्रेंड ने बोला, कभी कहीं कुछ पढ़ लिया, ऐसे ही जजमेंट के बेस पे किया। तो वो जो काम होता है ना वो आ, मतलब ऐसी जजमेंटल काम होता है, कुछ भी मैथोलॉजिकल नहीं होता है, कोई सीरियस बिजनेस की तरह नहीं करते, ऐसे ही रैंडमली कुछ करते हैं, ठीक है। उसमें कभी कभी वो बहुत बड़ी बड़ी गलतियां भी करते हैं, जैसे कुछ आ, आप जिसको टेक्निकली कहते हैं अलोकेशन, मतलब आ, किसी चीज़ में ज़्यादा पैसा लगा लिया, किसी स्टॉक में, चाहे वो stock market करे, चाहे कमोडिटी करे, करेंसी में, किसी भी मार्केट के लिए कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स है जो एप्लीकेबल होते हैं, तो वो वो सब फॉलो नहीं करते।
Okay.
आ, दूसरी चीज़ होती है वो लोग आ, मतलब ज़्यादातर लोग इमोशनल ट्रेडिंग करते हैं, मतलब ओवर ट्रेडिंग कर लेते हैं, कभी रिवेंज ट्रेडिंग, ऐसे कुछ फैक्टर होते हैं कि मुझे लगा, मुझे ऐसा लगा ये होगा, तो ये सब जजमेंट के बेस पे होती है, किसी ने सुन लिया।
Yes. Yeah. Yeah. Hmm. Hmm. Yes.
अच्छा, और क्या होता है कि आजकल सोशल मीडिया है, बहुत सारा नॉलेज अवेलेबल है, लोग डिस्कशन भी करते रहते हैं, तो लोग यहाँ पे कंसेंसस देखते हैं कि अच्छा इसने बोला, फ्रेंड ने बोला, और दो चार लोगों ने बोला अच्छा है तो ये अच्छा है, तो फिर वो ढूंढते हैं कि अच्छा ज़्यादातर लोग बोल रहे हैं तो मैं ये करूँगा।
Yeah. Yes. Hmm. Yeah. Yes. Hmm.
तो ये सब चीज़ों में क्या होता है कि आ, कोई मेथड नहीं है, इमोशनल ट्रेड ज़्यादा है, और आ, कभी अगर मान लो किसी चीज़ में लॉस हो गया तो लॉस रिकवर कैसे करें उस चक्कर में पड़ते हैं।
Hmm. Hmm. Hmm.
तो पहली बात तो ये लॉस रिकवरी है ना, ये एक हमारे दिमाग का खेल है, ऐसा कुछ होता नहीं है।
Hmm.
तो मार्केट को तो पता नहीं आपका लॉस या प्रॉफिट है, हर ट्रेड अपने आप में इंडिविजुअल होता है, चाहे आप ट्रेड करो, चाहे इन्वेस्ट करो, चाहे कुछ भी तरीके से करो।
Yeah. Obviously. Hmm. Hmm.
तो ये ये जो तीसरा ये पॉइंट है ना, मतलब इसी के रिलेटेड कि एक शॉर्ट टर्म अप्रोच होता है, मतलब आप है ना हर ट्रेड में प्रॉफिट करोगे, हर इन्वेस्टमेंट में आपका प्रॉफिट होना चाहिए, ये जो एक चीज़ होता है, मतलब आप प्रॉफिट और लॉस से इतने अटैच्ड हो, और सी नेचुरल है कि आप प्रॉफिट लॉस मनी से अटैच्ड होगे, लेकिन अगर आप डेली उसको ट्रैक करोगे, हर ट्रेड में आप प्रॉफिट बनाने के लिए करोगे, तो क्या होगा, आपका अटैचमेंट इतना ज़्यादा होगा कि आपका जो एक मेथड होता है या जिस तरीके से आप काम करते हो वहाँ पे आपका फोकस नहीं होता है।
Hmm. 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 Yes. Hmm.
आपका फोकस ऐसी जगह पे है जो आपको तकलीफ देगा।
Yes.
और आजकल इवन सोशल मीडिया पे एक और ट्रेंड होता है कि आप डेली अपना प्रॉफिट लॉस डिस्कस करो, लोग अपने कुछ स्क्रीनशॉट भी शेयर करते हैं।
Yeah.
मुझे क्या लगता है कि ऐसे नहीं होता है।
Hmm.
आई I mean mean, कोई भी आप ओवर अ टाइम देखो जो लोग अच्छा काम करते हैं, ऐसा नहीं होता है कि वो हर दिन प्रॉफिट करेंगे और वो दूसरों से शेयर करेंगे।
Hmm. Hmm. Yes.
इतनी अटैचमेंट नहीं अच्छी है।
नहीं.
आपका फोकस होना चाहिए कि आप सही काम कर रहे हो क्या नहीं।
Hmm.
कभी अच्छा दिन भी हो सकता है in terms of प्रॉफिट loss, कभी बुरा दिन भी हो सकता है, कोई अच्छा ट्रेड भी हो सकता है, कोई बुरा ट्रेड भी हो सकता है।
Hmm. Hmm. बुरा. Yes.
हर दिन अच्छा है, हर ट्रेड अच्छा है, अगर आपने अपना प्रोसेस अच्छे से फॉलो किया है, ठीक है, चाहे वो लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो, अगर आप काम अच्छे से कर रहे हो तो आप over a time definitely success achieve कर सकते हो, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस आपका ओवर अ टाइम आता है।
ओके। हम्म। ओके।
तो ये जो है ना, ये लॉन्ग टर्म विजन होता है।
हम्म। हम्म।
चाहे आप रोज काम कर रहे हो, चाहे आप शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी कर रहे हो, आपका जो माइंडसेट है ना वो लॉन्ग टर्म होना चाहिए।
हम्म। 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 Okay.
Over a time success होती है, उसके लिए आपका काम अच्छे से होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो आपका जो फोकस है ना वो पूरा वहाँ होना चाहिए और आपका कोई एक प्रोसेस और मेथड होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
चाहे आप, आपको जो स्टडी जैसा भी आपको दिमाग में बैठता है, बहुत सारे ब्रांचेस हैं, स्टडी है, एनालिसिस है बहुत सारे टाइप्स के, जहाँ पे आपको अच्छा समझ आता है, जहाँ आप थोड़ा सा एफर्ट डाल सकते हो।
हम्म। यस। हम्म।
और आजकल इतने सारे टूल्स और नॉलेज अवेलेबल है।
हम्म।
मैं आपको बताऊं कि अब काम करना कंपैरेटिवली आसान है, आपको थोड़ा एफर्ट और डालना है तो आप अच्छा काम कर सकते हो और ये बहुत अच्छा बिजनेस हो सकता है।
हम्म। ओके।
तो ज़्यादातर लोग इसको स्पेकुलेशन की तरह देखते हैं, अगर उसको बिजनेस की तरह देखें और उसको मेथड और प्रोसेस, आप प्रोसेस ओरिएंटेड की तरह बन जाओ तो कैसा होता है, आप अगर वैसे ट्रेडर बन जाओ तो बहुत अच्छा काम पॉसिबल है और आप डेफिनेटली अच्छा कर लोगे देन मच अदर्स जो नहीं कर पा रहे हैं वहाँ पे।
हम्म। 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 ओके।
और लास्ट एक चीज़ होता है, देखिए आज की डेट में ज्ञान की कमी नहीं है, वो सबके पास है।
यस।
सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट इशू एग्जीक्यूशन, आप इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कैसे करते हो।
यस।
सो, ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो अगर हम आई थिंक एक ट्रेडर अपने दिमाग में शुरू से बिठा ले और जिसको कहते हैं हम लोग रिस्क मैनेजमेंट, मतलब आप अपना रिस्क अच्छे से मैनेज करो।
हम्म। यस।
और इसके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या ऐसा होता है, देखिए जो ज़्यादातर लोग नहीं कर पाते वो है एग्जिट।
हम्म। ओके।
मतलब आप कोई भी ट्रेड करो, कोई भी इन्वेस्टमेंट करो, ज़्यादातर लोग एग्जिट पे कंट्रोल नहीं होता है।
हम्म।
मैं अगर आपको उसी रिपोर्ट का भी एक रेफरेंस दूँ, या ज़्यादातर होता क्या है कि एक ट्रेडर या एक इन्वेस्टर जो प्रॉफिट बुक करता है कुछ ट्रेड्स में, उसको कहते हैं एवरेज प्रॉफिट, और लॉसेस बुक करता है वो एवरेज लॉस।
ओके। हम्म। हम्म। यस। या। हम्म।
ज़्यादातर लोगों का क्या होता है कि जो लॉस बुक करता है वो बहुत ज़्यादा होता है कंपेयर टू प्रॉफिट।
हम्म। ओके।
इसका मतलब क्या है, वो लॉस में बहुत टाइम तक बने रहते हैं, प्रॉफिट में वो होल्ड नहीं कर पाते, बट लॉस में वो जल्दी कट नहीं करते।
या। हम्म।
तो राइट टाइम पे एग्जिट न करना या वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न होता है कि ज़्यादा टाइम तक सक्सेस नहीं मिलती।
हम्म। हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो अगेन उसमें वही रीज़न है, हर ट्रेड में प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट ही बुक करना है।
या।
तो वो जो लॉस बुक ना कर पाने का एक जो होता है, तो आ, हम लोग ये कहते हैं कि अगर जो एक आदमी लॉस बुक करना सीख जाए एक ट्रेडर, वो बहुत अच्छा profit over a time book कर सकता है।
हम्म।
और उसी रिपोर्ट का एक रेफरेंस भी है कि एक एवरेज प्रॉफिट के कंपैरिजन में एक ट्रेडर का जो एवरेज लॉस लॉस होता है वो फिफ्टीन टाइम ज़्यादा होता है।
हम्म। हम्म। ओके।
मतलब आप समझ लीजिए अगर वो लॉस अगर राइट टाइम पे कट हो जाए ना, तो आप काफ़ी हद तक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो रिस्क मैनेज करना सीख जाओ और लॉसेस को कट करना सीख जाओ, तो आपका over a time success possible है।
सो एज you says कि लॉस प्रॉफिट इन सब में बहुत ट्रेडर्स कंफ्यूज हो जाते हैं।
तो ऐसा कहते हैं कि जो रिस्क को मैनेज करना सीख ले वो अच्छा ट्रेडर बन सकता है। आपके मुताबिक ये कितना सही है और क्या एक निवेशक को लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्ट करके रखना चाहिए तभी उन्हें ज़्यादा फ़ायदा होता है, ऐसा कुछ है?
हम्म इंटरेस्टिंग। तो पह, पहली बात तो है कि risk management is extremely important, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ रिस्क मैनेजमेंट, मतलब कुछ एक थ्योरी ऐसा भी होता है कि आप सिर्फ कॉइन टॉस कर लो और आप रिस्क अच्छे से मैनेज कर लो then also make money, लेकिन ये प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं होता है।
हम्म।
क्या होता है कि आपको इन्वेस्ट करने के लिए या ट्रेड करने के लिए कन्विक्शन भी चाहिए जो भी आप कर रहे हो उसके लिए।
हम्म। हम्म।
तो कोई एक स्ट्रेटेजी, प्रोसेस जो भी आप, वो आपका जिसमें आपने प्रैक्टिस किया हो, जिसमें आपका स्टडी हो, आपका स्टडी ज़रूरी है, तभी आपको वो कन्विक्शन आता है कि आप उतना अच्छा काम कर सकते हो।
हम्म। ओके। हम्म।
ठीक है, रिस्क मैनेजमेंट डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपका स्टडी और स्ट्रेटेजी भी इक्वली इंपॉर्टेंट है।
ओके। हम्म।
दूसरा है, जहाँ तक लॉन्ग टर्म की बात है, मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट हो, चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो, Intraday हो, डेरिवेटिव हो, सब में अच्छा काम हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
आप अच्छे, अगर उसको अच्छे तरीके से करें तो इम्पॉर्टेंट ये है कि आप उसको कितना मेथोडोलॉजिकल करते हो, तो आप हर एक जगह अच्छा कर सकते हो। हाँ, ये डिपेंड करता है आपको क्या सूट करता है।
हम्म।
जैसे क्रिकेट जैसे स्पोर्ट में होता है ना, बॉलिंग अच्छा है, बैटिंग अच्छा है, फील्डिंग, आप आपको क्या समझ आता है, आप जो अच्छा कर सकते हो वो।
या <laughs> या हम्म।
तो इसी तरह से यहाँ पे भी है, हर एक स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट अच्छे से हो सकता है अगर आप उसमें काम अच्छे से करो।
या ओके। आपने इसी सब्जेक्ट पे बुक भी लिखी है सर, तो आप हमें, हमारे दर्शकों को उस बारे में कुछ बताएंगे?
जी हाँ जी, तो ये मेरी बुक थी जो मैंने लास्ट ईयर लिखी लॉकडाउन के दौरान, you me and trading.
Okay.
ये मेरी फोर्थ बुक है। इसके पहले मैंने और तीन बुक लिखी है जिसमें मैंने पॉइंट एंड फिगर पे लिखा है, जिसमें मैंने काफ़ी काफ़ी काम किया है उसके ऊपर और काफ़ी इनोवेटिव वर्क भी है।
हम्म।
एक बुक रैंको चार्ट पे लिखी है जो मेरे ख्याल से इस सब्जेक्ट पे ऊपर ग्लोबल लेवल पे एक ही बुक है, इसके ऊपर भी मैंने काफ़ी काम किया है। इक्वली रिलेटिव स्ट्रेंथ और ब्रेथ एनालिसिस के ऊपर मैंने बुक लिखी है।
हम्म।
ये सब stock market के ट्रेडिंग टेक्निक्स के ऊपर बुक्स हैं और ये बुक्स में, में काफ़ी इतना इनोवेटिव काम है जो मेरे ख्याल से ग्लोबल लेवल पे ही अपने आप में एक अच्छा उस पर काम है और मुझे इनके ऊपर अच्छा फीडबैक मिला है।
ओके। हम्म।
ये चीज़ों को आज की डेट में बहुत अच्छी बात यह है कि इंडिया में जो लोग इसको प्रैक्टिस करते हैं अभी सब्जेक्ट्स को, वो इनफैक्ट इतने अच्छे लेवल पे आप करते हैं कि I think वो ग्लोबल लेवल पे बहुत अच्छे लेवल पे वो लोग इसको प्रैक्टिस करते हैं।
हम्म। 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 ओके।
तो जो फोर्थ फोर्थ बुक है you Me and trading, ये थोड़ा सा Very close to my heart because ये बुक जब मैंने इस तरीके से लिखी कि एक नॉर्मल क्वेश्चंस होते हैं ना, एक्चुअली uh, मैं मेरी favourite book all time book जो है ना वो एक तरह से भगवत गीता है।
hmm. Okay. Hmm. Yes.
मैं उसको बहुत टाइम पढ़ता हूँ और मुझे I I found it very interesting.
Yeah.
तो मुझे ऐसा हमेशा लगता था कि मार्केट में ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं।
Hmm.
तो एक्चुअली uh, मेरा सन है दस साल का, तो उससे कभी कभी मैं डिस्कस करता हूँ। तो आई आई यूज टू इमेजिन कि जब वो बड़ा होगा वो मुझे कुछ चीज़ें ऐसे पूछेगा कि stock market में ये कैसे करते हैं, वो कैसे करते हैं, फिर ये क्यों आप बोलते हो कि प्रॉफिट लॉस पे फोकस नहीं होना चाहिए, ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हो सकते हैं।
Yes. Hmm. Yeah.
तो ये सब क्वेश्चंस को मैंने कलेक्ट करके और फिर उसका मैंने एक सीरीज़ बनाया, उसको वैसे ही एटीन चैप्टर्स में डिवाइड करके।
Hmm. Okay.
So that is something which is very close. और मुझे कभी भी जब कोई, और इसके ऊपर मुझे बहुत अच्छे फीडबैक्स मिले, मतलब ये बुक लोगों को काफ़ी पसंद आई, लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया है एंड I वो उसी मोटिव से लिखी है।
Okay. Hmm.
तो जब मुझे कोई कहता है, कोई रिलेटिव होता है या कोई फ्रेंड होता है जो मुझे कहता है कि कहाँ से स्टार्ट करूँ, तो सबसे पहले I like to give him that कि यहाँ से स्टार्ट कर।
Hmm. Okay.
ये पूरी क्यू एंड ए फॉर्मेट में बुक है और uh, uh, मतलब ये आप स्ट्रक्चरल भी पढ़ो या कभी भी जस्ट कोई क्वेश्चन उठा के पढ़ लो, I think you will found it find it very interesting.
Okay. Hmm. Okay, तो बेसिकली मतलब आप के जो फ्यूचर के सवाल है आप ऑलरेडी उसके क्वेश्चन अभी साथ में ओके और सर आप काफ़ी बातें करते हैं कि रैंको चार्ट्स और जो ऑप्शन स्ट्रैटेजीज है उनके बारे में, तो क्या वो सच में बेहतर है उन चीज़ों से जो बाकी लोग फॉलो करते हैं?
या हाँ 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 हाँ, तो या मैं पॉइंट एंड फिगर, रैंको, रिलेटिव स्ट्रेंथ ऐसी चीज़ों पे थोड़ा ज़्यादा बात करता हूँ क्योंकि ये मैंने प्रैक्टिस किया, उसके ऊपर बहुत काम किया है।
हम्म।
बट ऐसा नहीं है कि बाकी चीज़ों पे मैंने नहीं किया है या कोई चीज़ बेहतर है। तो I think ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ ही किसी से बेहतर है।
हम्म।
तो ये फाइट ही एक्चुअली एक तरह से ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, कौन सा अच्छा है कौन सा बेस्ट है।
हम्म। ओके।
uh, मुझे लगता है ये हर चीज़ में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट यूनिक प्रॉपर्टीज़ हैं उनके, या कुछ ऐसी uh, उनकी ऐसे फीचर्स है जो बहुत यूज़फुल है, जो किसी और स्टडी में अवेलेबल नहीं।
हम्म। ओके। हम्म।
तो हर स्टडी के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं।
हम्म।
मुझे मैं ऐसी चीज़ों पे फोकस करने में थोड़ा बिलीव करता हूँ।
हम्म।
जैसे मैंने बोला ना कि हमें मार्केट में ये देखना चाहिए कि इसको ज़्यादा लोग नहीं करते हैं। सेम वे स्टडीज़ पे भी मेरा शुरू से एक नेचर ऐसा रहा है कि मैं देखता हूँ कि ज़्यादा लोग क्या नहीं करते, उसमें कोई एज है क्या। तो वो चीज़ की वजह से मैंने ऐसे कुछ बहुत सारे सब्जेक्ट्स एक्सप्लोर किए जो ज़्यादा लोगों ने नहीं किए और अब उसको लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं डेफिनेटली, लेकिन उसमें मैंने बहुत सारे ऐसे एंगल्स मुझे मिले हैं कि ये ऐसी चीज़ें हैं जिसको करने से आपको बहुत फ़ायदा हो सकता है।
हम्म। ओके। हम्म। हम्म।
तो ऐसे P and F point and figure या रेंको चार्ट्स या रिलेटिव स्ट्रेंथ, ऐसे ये सब कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिसमें बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिस जो बाकी जगह नहीं है और इसके कुछ वो चीज़ों करने से आपको फ़ायदा हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
और आप अगर कुछ और भी कर रहे हो उसके साथ भी ये कॉम्प्लीमेंट कर सकता है।
हम्म।
मतलब ये चीज़ों को डेफिनेटली एक ट्रेडर ने, इन्वेस्टर ने एक्सप्लोर करना चाहिए।
ओके। हम्म।
मुझे लगता है अगर वो नहीं कर रहे तो कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मिस कर रहे हैं।
हम्म।
तो वो मुझे लगता है कि आपको करना चाहिए। बेहतर ऐसा नहीं है, अलग ज़रूर है, और आप जो कर रहे हो उसको वो कॉम्प्लीमेंट कर सकते
हम्म। ओके, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपने जो भी Share Market में इन्वेस्ट करने के बारे में या फिर ट्रेडिंग करने के बारे में जो भी अपनी बातें रखी है वो हमारे दर्शकों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। आपका फिर से दिल से खूब खूब धन्यवाद sir.
हैं। Thank you, thank you.
तो दोस्तों ये थे प्रशांत शहा सर। इनका तजुर्बा 18 साल से भी अधिक का है Share Market क्षेत्र में और आपके जैसे ही कई निवेशकों के लिए इन्होंने डिफाइनेट सिक्योरिटीज नाम से ब्रोकरेज हाउस भी शुरू किया है। तो अगर आपको Share Market के बारे में अधिक जानना है या फिर आपकी कोई समस्या है तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या फिर ईमेल आईडी पे अपनी समस्या भी बता सकते हैं। अभी यही रुकती हूँ, धन्यवाद।